ग्रीटिंग्स गाइस, आज आप सीखेंगे डू और डज से जुड़े सभी rules. Let me assure you all कि आज के बाद आपको इन रूल्स को लेकर कभी कोई डाउट नहीं रहेगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। और ये रहा डू का पहला यूज़। किसी काम को करने के लिए डू का यूज़ होता है। डू यहाँ मेन वर्ब की तरह यूज़ होता है, इसकी जगह डज यूज़ नहीं किया जा सकता है। आइए सीखते हैं कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस। तुम अपना काम करो। You do your work. You do your work. Rakesh ये काम कर सकता है। Rakesh can do this work. Rakesh can do this work. वह कोई काम कर रहा है। He is doing some work. He is doing some work. Doing यहाँ मेन वर्ब है। उन्होंने ये काम कर लिया है। They have done this work. They have done this work. Done जो कि डू की थर्ड फॉर्म है, यहाँ मेन वर्ब है। क्या ये तुम मेरे लिए करोगे? Will you do this for me? Will you do this for me? यहाँ भी टेंस फ्यूचर का है, परंतु मेन वर्ब डू ही है। डू का यूज़ प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के नेगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए होता है। डू का यूज़ तब होता है जब सब्जेक्ट प्लूरल होता है। आई और यू एक्सेप्शंस हैं, उन पर यह रूल लागू नहीं होता है। आइए देख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस। हमें नहीं पता है। We do not know. We do not know. वे मेरा यकीन नहीं करते हैं। They do not trust me. They do not trust me. मैं यहाँ रोज़ नहीं आता हूँ। I do not come here daily. I do not come here daily. I यहाँ एक्सेप्शन है। वे सही तरह से डांस नहीं करते हैं। They do not dance properly. They do not dance properly. They plural है, इसलिए डू का यूज़ होगा। रवि और मोहन वहाँ रोज़ नहीं जाते हैं। Ravi and Mohan do not go there daily. Ravi and Mohan do not go there daily. Ravi और मोहन प्लूरल हैं, इसलिए यहाँ पर डू का यूज़ होगा। डू का use present indefinite tense के इंटरोगेटिव सेंटेंसेस को बनाने के लिए होता है। Let's see some example sentences. क्या वे तुम्हें जानते हैं? Do they know you? Do they know you? क्या वे तुम्हारा यकीन करते हैं? Do they trust you? Do they trust you? क्या तुम मुझे प्यार करते हो? Do you love me? Do you love me? Do यहाँ एक्सेप्शन है, यानी यू के लिए यूज़ किया गया है। क्या वे तुम्हारा काम पसंद करते हैं? Do they like your work? Do they like your work? क्या मोहन और सोहन साथ पढ़ाई करते हैं? Do Mohan and Sohan study together? Do Mohan and Sohan study together?
Do का यूज़ प्रेजेंट इंडेफिनिट tense के नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए होता है। डू का यूज़ तभी होता है जब सब्जेक्ट प्लूरल होता है। आई और you exceptions हैं, यानी इन पर यह नियम लागू नहीं होता है। आइए देखते हैं कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस। क्या तुम पढ़ाई नहीं करते हो? Don't you study don't you study या फिर do you not study do you not study इसे दो तरीके से हम बना सकते हैं, या तो कॉन्ट्रैक्शन जो कि यहाँ पर डोंट है सब्जेक्ट से पहले यूज़ करके, या फिर do plus subject plus not use करके। क्या वे यहाँ नहीं आते हैं? Don't they come here don't they come here या फिर do they not come here do they not come here क्या हम उसे मनी नहीं देते हैं? Don't we give her money don't we give her money या फिर do we not give her money do we not give her money does का use present indefinite tense के नेगेटिव सेंटेंसेस को बनाने के लिए यूज़ होता है, जब सब्जेक्ट सिंगुलर होता है। आइए देखते हैं कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस। रवि क्रिकेट नहीं खेलता है। Ravi does not play cricket. Ravi does not play cricket. Does के साथ वर्ब में एस या एस नहीं लगाते हैं, यानी प्लेज लिखने की गलती ना करें। पंकज अपने पेरेंट्स की इज्जत नहीं करता है। Pankaj does not respect his parents. Pankaj does not respect his parents. वह गिटार नहीं बजाती है। She does not play guitar. She does not play guitar. ये अच्छा नहीं लगता है। It does not look good. It does not look good. It के साथ भी does का यूज़ होता है। Does का use present indefinite tense के इंटरोगेटिव सेंटेंसेस को बनाने के लिए होता है, जब सब्जेक्ट सिंगुलर होता है। आइए सीख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस। क्या वह तुम्हें प्यार करती है? Does she love you? Does she love you? क्या रवि तुम्हारे पास आता है? Does Ravi come to you? Does Ravi come to you? क्या इससे तुम्हें दर्द होता है? Does it hurt you? Does it hurt you? Does का use present indefinite tense के नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंसेस को बनाने के लिए होता है। आइए सीख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस। क्या वह अच्छा नहीं लगता है? Doesn't he look nice? Doesn't he look nice? या फिर does he not look nice? Does he not look nice?
डोंट की तरह ही हम डजेंट को भी सब्जेक्ट से पहले यूज़ कर सकते हैं या फिर does plus subject plus not का यूज़ कर सकते हैं। आइए देखते हैं दो और एग्जाम्पल्स। क्या वह तुम्हारे लिए खाना नहीं बनाती है? Doesn't she cook for you? Doesn't she cook for you? या फिर does she not cook for you? Does she not cook for you? क्या रमेश यहाँ नहीं आता है? Doesn't Ramesh come here? Doesn't Ramesh come here? या फिर does Ramesh not come here? Does Ramesh not come here? Do और does का use present indefinite tense के सेंटेंसेस पर जोर देने के लिए होता है। बाकी रूल्स do और does वाले जैसे ऊपर बताए गए हैं लगेंगे। आइए सीख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस। मयंक मेरी मदद पक्का करता है। Mayank does help me. Mayank does help me. यानी इसमें संदेह वाली कोई बात ही नहीं है। मुझे आम पक्का पसंद है। I do like mangoes. I do like mangoes. मैं वहाँ संडेज़ को ज़रूर जाता हूँ। I do go there on Sundays. I do go there on Sundays. यहाँ इस बात पर जोर दिया जा रहा है कि मैं वहाँ संडे को जाता ही जाता हूँ। चूँकि हर संडे को जाता हूँ इसलिए यहाँ पर संडेज़ का यूज़ किया गया है। वे मुझे पक्का जानते हैं। They do know me. They do know me. Rakesh ज़रूर बहुत कमाता है। Rakesh does earn a lot. Rakesh does earn a lot. Friends, उम्मीद है कि आज आपके सारे डाउट्स do और does को लेकर दूर हो गए होंगे। इसी तरह english grammar को इम्प्रूव करने के लिए इस चैनल से जुड़े रहें। Bye friends for now.